नमस्कार दोस्तों, हम कर रहे हैं welding, जिसे जॉइनिंग या फैब्रिकेशन के नाम से भी आप जानते हैं। क्वेश्चन है दोस्तों हमारा, what would be the change in electric welding current I when arc length L changes from 4 mm to 5 mm। दोस्तों, जो आर्क बनती है, जो कि हमारे फिर मेटल को पिघला के, चाहे वो फिलर मेटल हो या पेरेंट मेटल हो, उसको पिघला करके ज्वाइन करते हैं दो मेटल को, वो सिमिलर भी हो सकते हैं, डिसिमिलर भी हो सकते हैं। वो आर्क लेंथ ही दोस्तों असल में हीट प्रोड्यूस करता है। तो वो आर्क लेंथ वेरी करता है दोस्तों उस आर्क लेंथ के बेसिस पे वोल्टेज और वोल्टेज के बेसिस पे करंट। तो यहाँ पे दोस्तों आर्क लेंथ तो चार एम एम से पाँच एम एम किया जाता है और आर्क वोल्टेज और आर्क लेंथ कैरेक्टरिस्टिक जो है, आर्क वोल्टेज जो है twenty plus four into arc length के बराबर यहाँ पे दे रखा है और वोल्ट और ampere characteristic I square equal to minus four hundred bracket में वी माइनस हंड्रेड, ये हमें वोल्टेज और आर्क लेंथ कैरेक्टरिस्टिक और वोल्टेज और करंट कैरेक्टरिस्टिक दे रखा है। आइए देखते हैं दोस्तों, ये चार एम एम से पाँच एम एम आर्क लेंथ जब हो जाएगा, मान लेते हैं हम आर्क लेंथ जब चार एम एम है तो वोल्टेज की वैल्यू क्या हो जाएगी, ट्वेंटी प्लस फोर एल जो कैरेक्टरिस्टिक दे रखा है, twenty plus four into four यानी छत्तीस वोल्ट। इसी प्रकार जब पाँच एम एम आर्क लेंथ हो जाती है तो वोल्टेज हो जाएगा हमारा twenty plus four into five forty volt. अब दोस्तों हमें करंट कैरेक्टरिस्टिक भी दे रखी है, तो हमें वोल्टेज मिल गया है, तो अब हम करंट निकाल लेते हैं। Current at voltage equal to छत्तीस वोल्ट, जो हमने यहाँ at L equal to four M M निकाला है। I square equal to minus four hundred bracket में वी माइनस हंड्रेड, ये हमें कैरेक्टरिस्टिक दिया हुआ है क्वेश्चन में। तो V equal to minus four hundred bracket में छत्तीस माइनस सौ, छत्तीस में से सौ घटाएँगे तो माइनस चौंसठ आएगा और माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, चौंसठ चौक दो सौ छप्पन, और दो सौ छप्पन जो होता है दोस्तों सोलह का स्क्वायर होता है, यानी कि ये आ जाएगा एक सौ साठ एम्पियर। एक सौ साठ एम्पियर जब हमने छत्तीस वोल्ट लिया है। इसी प्रकार जब हम चालीस वोल्ट लेंगे तो एक और हम करंट निकाल लेंगे, I square equal to minus four hundred V minus hundred, ये हमें दिया ही हुआ है। यहाँ पे आ जाएगा दोस्तों आई स्क्वायर माइनस चौबीस हज़ार, तो करंट आ जाएगा करीब एक सौ पचपन एम्पियर। ये एक सौ साठ एम्पियर था जब आर्क लेंथ हमने चार एम एम लिया था, और एक सौ पचपन एम्पियर जब आर्क लेंथ पाँच एम एम लिया है। तो हमारा दोस्तों चेंज इन करंट जो है when arc length changes from four M M to five M M कितना आ जाएगा, डेल्टा आई, डेल्टा आई ही हमसे पूछ रहा है। एक सौ साठ में से एक सौ पचपन गया तो करीब पाँच एम्पियर, यही हमारा उत्तर हो गया दोस्तों। आशा करते हैं आपको मजा आया होगा। धन्यवाद दोस्तों।